आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel Suraj Patel education में। दोस्तों mumbai university ने काफी इंपॉर्टेंट सर्कुलर रिलीज कर दिया है। दोस्तों आपको बता दूं कि जितने भी एफ वाई बी ए या एफ वाई बी कॉम के स्टूडेंट हैं, इनका साल में एक बार exam हुआ करता था। अब ऐसा नहीं होगा। mumbai university ने इन्हें सेमेस्टर पैटर्न में रिलीज कर दिया गया है। मतलब कि जैसे कि कॉलेज स्टूडेंट का साल में दो बार exam होता है, सेमेस्टर वन सेमेस्टर टू, वैसा ही mumbai university के एफ वाई बी ए और एफ वाई बी कॉम के स्टूडेंट का भी exam होगा। दोस्तों ये जो सेमेस्टर है वो C B C S pattern में रिलीज किया गया है। एंड दोस्तों अब इंपॉर्टेंट चीजें आपको बता दूं कि जितने भी अभी एफ वाई बी ए या एफ वाई बी कॉम के स्टूडेंट हैं और ये वीडियो देख रहे हैं, तो भाई चैनल को Subscribe करके वीडियो के लाइक करना ना भूलना और चैनल को बेल आइकन को दबा के ऑल पे करना ना भूलना, because इसी तरीके से अपडेट वीडियो आप तक आपके मोबाइल तक आते रहेंगे एजुकेशन के रिलेटेड। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इसे आगे। दोस्तों एडमिशन जो है, जितने भी एफ वाई बी कॉम या एफ वाई बी ए के स्टूडेंट है, तो आपका एडमिशन जो प्रोसेस है वो होने वाला है ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर से थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक का आप लोगों का एडमिशन का प्रोसेस होगा। ठीक है, मतलब अभी भी आप लोगों के पास टाइम है। अगर आपने अभी तक एडमिशन नहीं लिया है तो आप जाए mumbai university के पोर्टल पे और आप अपना एडमिशन ले सकते हो। एडमिशन का प्रोसेस मेरे ही वीडियो में आपको मिल जाएगा, मेरे ही चैनल में आप जाके देख सकते हो। Then दोस्तों आपका काउंसलिंग सेशन चालू होगा फर्स्ट जनवरी दो हज़ार इक्कीस से लेके ट्वेंटी एट फेब दो हज़ार इक्कीस। मतलब दोस्तों ये काउंसलिंग सेशन क्या है पता है? सेशन ये दोस्तों आप लोगों का जो लेक्चर mumbai university कंडक्ट करवाता है पी सी सी प्रोग्राम से, ठीक है, मतलब कि आप जाओ कॉलेज और आप अपना कॉलेज में लेक्चर अटेंड कर सकते हो, mumbai university सेंटर प्रोवाइड कर देगा, ठीक है। और उसका सेंटर प्रोवाइड करने का जो तारीख है दोस्तों एक जनवरी से लेके अट्ठाईस फेब तक का रहेगा। Then दोस्तों जितने भी F Y B A, F Y B com जितने भी स्टूडेंट है जिनका भी असाइनमेंट होता है, खासकर तो एफ वाई बी कॉम के एफ सी सब्जेक्ट का असाइनमेंट होता है, फाउंडेशन कोर्स का, ठीक है, तो उनको असाइनमेंट सबमिट जो करना है पांच जनवरी से लेके दस फेब के बीच में आप लोगों का आपका असाइनमेंट mumbai university जाके सबमिट करना है। और दोस्तों आप लोगों का सेमेस्टर वन का जो exam है वो सेकेंड वीक मार्च दो हज़ार इक्कीस में हो जाएगा। Then दोस्तों आपका जो सेमेस्टर वन का आपने exam दिया है, इसका रिजल्ट आपको दोस्तों सेकेंड वीक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस में मिल जाएगा। मतलब बोल सकते हैं कि वन मंथ में आप लोगों को आपको रिजल्ट दे दिया जाएगा mumbai university के तरफ से अप्रैल मंथ में।
Then दोस्तों अप्रैल मंथ के सेकेंड वीक तक आपको रिजल्ट देने के बाद तुरंत ही आपका पीसीपी प्रोग्राम फिर से चालू हो जाएगा, मतलब काउंसलिंग सेशन फिर से चालू हो जाएगा। आपको फिर से सेंटर प्रोवाइड किया जाएगा कि आप जाए और अपना लेक्चर अटेंड करें। उसका जो डेट है, जो तारीख है दोस्तों, पंद्रह अप्रैल से लेके पंद्रह जून तक का आपको अवेलेबल कर दिया जाएगा। अभी कहाँ किया जाएगा वो वीडियो के एंड में मैं आपको नीचे बताने ही वाला हूँ, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। Then दोस्तों एडमिशन, ये असाइनमेंट सबमिशन फिर से एफसी सेमेस्टर टू का जो होगा वो twenty April to fifteen May दो हज़ार इक्कीस तक का रहने वाला है। Then आपका दोस्तों फिर से exam होगा सेकेंड सेमेस्टर का, उसका तारीख होगा फर्स्ट वीक जुलाई में आपका कंडक्ट करवा दिया जाएगा। Then उसके बाद होगा आपका एग्जामिनेशन का रिजल्ट सेकेंड सेमेस्टर का, वो दोस्तों आपको लास्ट वीक जुलाई में दे दिया जाएगा, मतलब विद इन वन मंथ के अंदर आपको ये सभी चीजें प्रोवाइड कर दी जाएगी। Then दोस्तों अब इंपॉर्टेंट बात है कि आपका जो काउंसलिंग सेशन होने वाला है, जहां आपको कॉलेज में जाके लेक्चर अटेंड करना है, वो आपको कहां से पता चलेगा, तो mumbai university के वेबसाइट पे आप लोगों को ये अपडेट करवा दिया जाएगा। इसी के लिए दोस्तों आपको बोल रहा हूँ कि चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को ऑल पे करना ना भूलना, because इसी तरीके से एजुकेशन रिलेटेड अपडेट वीडियो आपको मिलते रहेंगे और इसके रिलेटेड दोस्तों मैं वीडियो बना के आप लोगों को प्रोवाइड करवा दूंगा। साथ ही साथ जितने भी असाइनमेंट होंगे एफसी सब्जेक्ट या जो भी सब्जेक्ट के होंगे, तो, तो खासकर एफसी सब्जेक्ट के ही होने वाले हैं, उसके अलावा किसी और सब्जेक्ट का असाइनमेंट नहीं होता एफवाई के स्टूडेंट में। तो दोस्तों आप लोगों को इसका भी टॉपिक जो होगा mumbai university अपने वेबसाइट पे दे देंगे। तो दोस्तों इसके रिलेटेड भी वीडियो मेरे चैनल पे आपको मिल जाएगा। I hope कि आपको दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो यार वीडियो को लाइक शेयर Subscribe करना, अपने ज्यादा से ज्यादा दोस्तों में शेयर करना ना भूलिए। फिर से मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।